Everyone, how are you all? Student, आज की इस वीडियो में हम लोग एस्टिमेशन ऑफ सब्सट्रैक्शन फाइंड करना सीखेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पर राउंड ऑफ नियरेस्ट 10 का सब्सट्रैक्शन करेंगे और नेक्स्ट वीडियो में हम हंड्रेड और थाउजेंड का करेंगे। तो चलिए प्रॉब्लम से स्टार्ट करते हैं। तो आपको यहाँ पे एस्टिमेटेड सब्सट्रैक्शन फाइंड करना है, एस्टिमेटेड डिफरेंस फाइंड करना है। तो उसके लिए क्या करेंगे, सबसे पहले इस नंबर का राउंड ऑफ नियरेस्ट 10 फाइंड करेंगे। ठीक है, राउंड ऑफ नियरेस्ट 10 मैंने स्टार्ट की ही वीडियो में सिखाया है आपको। किसी भी नंबर का राउंड ऑफ नियरेस्ट 10 फाइंड करने के लिए हम लास्ट की डिजिट को चेक करते हैं, मीन्स यूनिट प्लेस के डिजिट को चेक करते हैं। अगर वो 5 से छोटा है तो हम उसके प्लेस पर क्या करेंगे, ज़ीरो राइट करेंगे, बाकी रेस्ट नंबर को सच एज राइट कर देंगे। क्लियर हुआ? अब नेक्स्ट नंबर का हम राउंड ऑफ फाइंड कर लेते हैं। ये क्या है यहाँ पर, 9। 9 क्या होता है, 5 से बड़ा है, तो आगे वाले नंबर में हम लोग 1 को प्लस करेंगे और इसके प्लेस पर 0 लिख दिया और इसमें हमने टेंस प्लेस में 1 प्लस किया तो क्या मिल गया हमें, 9। बाकी जो रेस्ट नंबर है उसको सच एज राइट कर देंगे। तो इस तरह से ये इसका राउंड ऑफ नियरेस्ट 10 हो गया। अब हम इसे माइनस कर लेंगे। 0 माइनस 0 यहाँ पर हो गया 0, 7 माइनस 9, तो 7 छोटा है, 9 तो माइनस होगा नहीं। अब ये बोरो करेगा और क्या बन जाएगा, 17, और ये 4 क्या हो जाएगा, 3। तो 17 से आपने 9 माइनस किया देन 8, और यहाँ पे 3 से 2 माइनस किया देन 1। बहुत सारे बच्चे माइनस करने में भी गलतियाँ कर रहे थे, तो, तो मैं यहाँ पे दोनों बातें क्लियर करूँगी। पहले राउंड ऑफ कैसे निकालेंगे और फिर उनको माइनस कैसे करेंगे। चलिए नेक्स्ट पर मूव करते हैं। आपका, फिर से क्या करेंगे, सेम वर्क करेंगे। यहाँ पे इनका पहले राउंड ऑफ नियरेस्ट 10 फाइंड करेंगे और उसके बाद माइनस करेंगे। तो यहाँ पे फर्स्ट नंबर का की लास्ट डिजिट को चेक करते हैं, मीन्स यूनिट प्लेस की डिजिट को चेक करते हैं। तो देखते हैं कि ये 5 से छोटी है या बड़ी। तो ये क्या है, 5 से लेस है, 5 से छोटी है। तो क्या प्रोसेस करेंगे, 2 के प्लेस पर हम यहाँ पर 0 राइट करेंगे और 8 और 3 को सच एज राइट कर देंगे, उसमें कोई चेंज नहीं करेंगे अगर वो 5 से छोटी होती है। नेक्स्ट नंबर को भी ऐसे कर लेते हैं। यहाँ पर देखिए लास्ट में क्या है, 4 and which is less than 5। तो क्या प्रोसेस करेंगे, 4 के प्लेस पर 0 और 5 को सच एज राइट कर देंगे। और अब हम इन्हें माइनस कर लेते हैं। तो 0 माइनस 0 0 मिल गया, 8 माइनस 5 3, और ये वाला 3 सच एज राइट हो गया। तो इस तरह से हमारा ये आंसर आ गया। क्लियर हो रहा है ना सबको? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। अगेन आपको फिर से सेम वर्क करना है। आपको क्या करना पड़ेगा, 868 का राउंड ऑफ फाइंड करना पड़ेगा, वो भी किसके नियरेस्ट, 10 के नियरेस्ट। और उसके बाद हम लोग माइनस करेंगे नंबर्स को। तो राउंड ऑफ नियरेस्ट 10 फाइंड करने के लिए हम लोग लास्ट के डिजिट को चेक करते हैं विच इज़ 8, और 8 क्या होता है, ग्रेटर देन 5, 5 से बड़ा होता है। तो हम क्या प्रोसेस करेंगे, आगे वाले नंबर में 1 प्लस कर देंगे। तो 8 के प्लेस पर हम लोगों ने 0 राइट किया, 6 में 1 प्लस किया देन 7, और बचे हुए नंबर को सच एज राइट कर देंगे। क्लियर हुआ?
नेक्स्ट नंबर का भी आप round off nearest ten find कर लीजिए। यहाँ पर ये क्या है? Three which is less than five five से छोटा है तो थ्री के प्लेस पर ज़ीरो बाकी जो बचे हुए नंबर हैं उनको सच एज राइट कर दिया है। और अब हम इन्हें माइनस कर लेंगे तो नंबर ज़ीरो माइनस ज़ीरो हो जाएगा, seven minus zero seven, eight minus four four और ये हमारा आंसर हो गया। क्लियर हो रहा है? चलिए नेक्स्ट प्रॉब्लम पर मूव कर लेते हैं। फिर से यहाँ पे हम round off nearest ten find करेंगे सबसे पहले। तो लास्ट के डिजिट चेक करिए क्या है ये, six which is greater than five, five से बड़ी है तो क्या प्रोसेस होगा, आगे वाले नंबर में वन प्लस करेंगे, सिक्स के प्लेस पर ज़ीरो राइट किया, वन में वन प्लस किया देन टू, और जो बचे हुए नंबर होंगे उनको सच एज लिख देंगे। तो इस तरह से हमारा राउंड ऑफ आ जाएगा वन हंड्रेड ट्वेंटी। अब नेक्स्ट नंबर का राउंड ऑफ फाइंड करिए, एटी फाइव का नियरेस्ट टेन फाइंड करना है तो लास्ट डिजिट को चेक करेंगे, लास्ट डिजिट इज़ फाइव. अगर नंबर फाइव के इक्वल होता है तब भी हम क्या करते हैं, आगे वाले नंबर में वन प्लस कर देते हैं और पीछे वाले नंबर की प्लेस पर ज़ीरो, और इसमें एट में वन प्लस किया देन नाइन. क्लियर हुआ? अब माइनस कर लेते हैं हम लोग। माइनस में हमेशा याद रखा करिए कि हमारा जो राइट हैंड साइड का नंबर होता है, ये राइट हैंड साइड हम इसे इक्वल करते हैं, ना कि इस साइड को इक्वल करते हैं। तो देखिए यहाँ पे क्या किया गया है, यहाँ पे ज़ीरो के नीचे ज़ीरो है, फिर टू के नीचे नाइन है, मीन्स हम राइट साइड से इक्वल करना स्टार्ट करते हैं। ज़ीरो माइनस ज़ीरो ज़ीरो हो जाएगा, टू माइनस नाइन तो होगा नहीं, ये इससे बोरो करेगा और ये हो जाएगा ट्वेल्व। या डायरेक्ट यहाँ से देख सकते हैं कि ये ट्वेल्व है, ट्वेल्व माइनस नाइन कितना हो जाएगा यहाँ पे थ्री। क्लियर हो गया? आई होप सबको क्लियर हो, हुआ होगा कि हम कैसे एस्टिमेटेड डिफरेंस फाइंड करेंगे। क्या करना होगा, सबसे पहले हम round off nearest ten find करेंगे और उसके बाद उस नंबर को माइनस करेंगे। अब हम नेक्स्ट वीडियो।